गर्दन की नसों में दर्द रहता है, शोल्डर में दर्द रहता है या सर्वाइकल का प्रॉब्लम है, एक योग क्रिया बता रही हूँ, रेगुलर प्रैक्टिस करनी है, आराम आराम से करनी है, झटका नहीं देना है, आपको तुरंत आराम आएगा और रेगुलर करने से आपका जो पेन है, जो नसों में दर्द है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सबसे पहले नेक को इस तरीके से पीछे की तरफ स्ट्रेच करिए और यहाँ पे आपको टेन सेकेंड या फिर दस सांसों के लिए रुकना है और उसके बाद बहुत आराम से left to right, right to left neck को मूव करना है इस तरीके से। कम से कम five time right side, five time left side. जितना आराम से करेंगे एक एक नस को आप फील कर पाएंगे। और उसके बाद दोनों फिंगर इंटरलॉक, दोनों हाथों को इस तरीके से, दोनों अंगूठों को इस तरीके से चिन पे रखिए और पूरा पीछे होल्ड। जो स्ट्रेच आ रहा है फील करिए और धीरे से वापस। ऐसा आप करिए, आप देखो पहली बार में आपको रिलीफ मिलेगा और रेगुलर करने से जो आपके नसों का दर्द है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर आपको भी पीसीओडी की प्रॉब्लम है, तीन योग क्रियाएं बता रही हूँ, रेगुलर कर लीजिए, आपका पीसीओडी जड़ से खत्म हो जाएगा। बस रेगुलर करना है। जल्दी से वीडियो को सेव कर लीजिए जिससे आप भूल ना जाओ। इस तरीके से दोनों हाथों में, दोनों पैरों में शोल्डर लेवल का गैप और breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Ten time right leg से, टेन टाइम लेफ्ट लेग से, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, इस तरीके से करना है। और फिर इसके बाद यहीं से दोनों पैरों को इस तरीके से क्रॉस करना है और हाथों से breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, ten times इस तरीके से। और फिर पैर चेंज, लेफ्ट वाले पैर से क्रॉस करना है और breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. और इसके बाद आपको शवासन में लेटना है और करना है सेतुबंध आसना। दोनों पैरों को इस तरीके से ग्रिप कर लीजिए और आप यहाँ पे टेन सेकेंड होल्ड और फिर धीरे से वापस। जब आप ऊपर जाओगे hip muscle, thigh muscle tight करके रखनी है। कैसे देखिए, और जब भी आप होल्ड करते हो सांस चलती रहेगी। आपको भी ये लटका हुआ पेट गायब करना है, स्पेशली सी सेक्शन के बाद ये जो लोअर स्टमक लटक जाता है, एक सिंपल सी योग क्रिया बता रही हूँ, रेगुलर प्रैक्टिस कर लीजिए, ये जो लटका हुआ पेट है बिल्कुल गायब हो जाएगा। इस तरीके से शवासन में लेटना है, पैरों को अप और हाथों को भी ऊपर करना है और ये इस तरीके से आपको ट्वेंटी ट्वेंटी के तीन सेट कर लेने हैं। पैरों को नीचे टच नहीं होने देना है।
आप देखोगे कुछ ही दिनों में विद इन अ वीक आपको रिजल्ट दिखाई देंगे। जो आपका लोअर स्टमक है बिल्कुल गायब हो जाएगा। बस इसको रेगुलर करना है। ऐसे ही यूजफुल वीडियो के लिए जल्दी से चैनल को फॉलो कर लीजिए एंड दाग धब्बे हटाने के लिए या फिर एंटी एजिंग के लिए बहुत महंगे महंगे प्रोडक्ट और बहुत महंगे महंगे सीरम लगा के अगर थक चुके हैं, एक सीरम बता रही हूँ, राइस सीरम है, घर पे ही बनाना है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बहुत अमेजिंग रिजल्ट है, पहली बार में ही आपकी स्किन ग्लो करेगी। आपको करना क्या है, दो से तीन चम्मच राइस को आपको भिगो देना है कम से कम चार से पांच घंटे के लिए, उसको छान लेना है। उसका जो पानी है उसमें एक चम्मच एलोवेरा, एक चम्मच आंवले का जूस और एक चम्मच आपको बादाम का तेल, उसमें बादाम का ऑयल, आलमंड ऑयल उसमें मिलाना है और अच्छे से मिला लीजिए। इसके बाद इसका एक पेस्ट बन जाएगा, जैसे सीरम होता है बिल्कुल वैसा ही एक थिक पेस्ट बन जाएगा। उसको आपको फेस पे लगाना है और 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देना है। उसके बाद ठंडे पानी से फेस को धो लेना है। आप देखोगे पहली बार में ही आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाले हैं। और आगे चल के अगर आप इसको यंग एज से ही लगाते हैं, 25 से 30 साल की उम्र में ही अगर आप लगाना शुरू कर देते हैं या उससे पहले भी अगर लगाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि इसका साइड इफेक्ट कोई नहीं है, तो आने वाले टाइम में।